हाई गाइस होट्सब अभी अलाइट वेडियो अभी टाइम हुई है 7.30 पेम आज ना मैंने सारे दिन कुछ नहीं सूट किया कल मैगी का के मेरी हलत खड़ाब हो गई थी तो मैं उसदर पहले सोच रही थी क्या वीडियो बनाऊंगी फिर मुझे याद आई किसी ने कॉमेंट किया था कि आप अपने जुएलरी कलेक्शन सेयर करो तो मैं मेरी सारी जुएलरी से लेके बैठ गई हूँ और इससे मेरी जुएलरी कलेक्शन तो ज्यादा नहीं है मुझे जुएलरी जादा पसंद नहीं मेकप में मुझे लिप्स्टिक आई-लाइनर काजल और बिंदी यह और आप लोग साथ सोच रहे हों मैं इतनी सस्दज के क्यों बैठी हुई हूई हूँ क्योंकि मैंना पुछ दर पहले 100 वीडियो बना रही थी ओ भी चैनल में अप्लोड कर दिया मैंने देख लेना यह जो मंग्टिक का है ना यह मेरी बहुत फैबरेट है बहुत जूनने के बाद यह मुझे मिली थी इसके साथ दो एर्रिंग्स है यह देखिए प्याडी है ना यह मैंने मेले से करीदी थी मेरा एक मामा का साधी था तो इसलिए करीदी थी मैं ज़िलर ही खडिती नहीं हूं क्लोज रिलेटीव का साधी हो तो ही खडिती हूं अधर्वाइज इद में करीदी हूं बस क्यूंकि ज़ादा पहेंती नहीं हूं नीग्स है यह ममी ने अपने लिए खड़ी थी लेकिन मम्मी से पहनी ही नहीं मुझे दे दिये और मैं ही जादा तक इसे पहनती हूँ मेरी जो ब्लैक और वाइट लेंगा है ना उसके साथ पहनती हूँ और इससे किसी दिन मैं अपने जो ड्रेस का कलेक्शन है वो भी आप लोग के साथ सेयर करूंगी और क्या दिखाओ यह हो गई है यह एक ऑक्सिडाइस नेकलेस यह भी काफी प्याड़ी है मल्की कलर की है इसे आप साड़ी के साथ पहन सकते हो मतलब में पहन सकती हूँ इसकी प्राइस है 100 उपी सॉप की पर अंकल ने बताया थे फिर मैंने इसे बर्गेनिंग करके 80 रुपे में खड़ी लिया आप लोग करते हो बर्गेनिंग मैं जादा नहीं करती हूँ लेकिन कभी कभी करती हूँ यह वाली जो यह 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 मैंने ट्रेंड से खड़ी थी इसकी प्राइस मुझे याद नहीं है 60 रुपीज साथ मेरी ज्यादा तक जो यह इरिंग है ना वो ब्लैक कलर की है क्योंकि मुझे ब्लैक बहुत पसंद है यह पॉंपुम वाली जो यह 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 ना यह मैंने साथ 4-5 साल पहले इद में खड़ी थी फिर एक बड़ पैंके जिस्ट सेल्फी क्लिक किया फिर नहीं पैनी से यह देखिए यह वाली जो यह इडिंग है इससे किसी ने गिफ्ट किया था मुझे मुझे याद नहीं है लेकिन यह मैंने नहीं खड़ी दी थी ठीक है यह मैंने खड़ी दी थी यह भी इद को ही खड़ी दी थी तीन-चार साल पहले और इसे मैं पहनती भी नहीं हूँ यह वाली जो है यह मैंनी मम्मी की है यह बहुत पुरानी है लेकिन यह मुझे बहुत पसंद है मैं इसे पहनती तो नहीं हूँ गड़ में पहनती हूँ फोटो क्लिक करने के लिए बाहर कभी पहन के नहीं गई यह गोल्डेन कलर का है बच्पन में न मैं इसे ऐसे पहन के मंग टिक कबना के खिला करती थी ब्लैक स्टाड यह भी कफी खुबसूरत है ना यह मैंने खड़ी दी थी यह भी 3-4 सल पहले की है जितने भी सरे ब्लैक पूड़क्ट है और मैं ही खड़ीती हूँ क्यूंकि ममी को ब्लैक पसंद नहीं है देखिए यह ऑक्सिडाइज एडिंग है यह मैंने पिछले साल इट कव खड़ी धी इसके प्राइस है 90 रुपिस मुझे ठीक से आप्राइस याद नहीं है ये जो येर्डिंग्स है ये मम्मी के एक कॉलिग ने मुझे गिफ्ट किया था ये एक और येर्डिंग है मेरी नेकलेस जादा नहीं है क्योंकि मैं नेकलेस पहनती नहीं हूँ तो खड़िती भी नहीं हूँ ये एक छोटी सी स्टार्ट है ये भी मैंने मेले से खड़ी दी थी इसकी प्राइस है 10 रुपीस ये जो येर्डिंग है मेरी एक बैंड ने मुझे मेरी वर्डे को गिफ्ट किया था इस स्टार्ट को मैंने ट्रेंग से खड़ी दी थी मेरी जितनी भी एडिंग है मैं बता रही हूं ना सारे के सारे ब्लैक ही है मुझे पाइल तो ज्यादा पसंद नहीं है ये चाल-पांच साल पहले तब मैं थोड़ी छोटी थी तब खड़ी दी थी गॉल्डेन कलर का पाइल एक दम सिंपल साय इसमें घूंगरू भी है यह मेरी नोज रिंग मुझे सबसे ज्यादा पसंद है यह वाली मोडल जो है और यह मैं खोल के दिखाती हूं यह वाली जो मॉडल है यह मेरी सबसे फैबरेट है इसकी प्राइस तो यह टू रूपीज यानि की दो रूपया लेकिन कोई मुझे सो रूपय देगा ना फिर भी मैं इसे सेल नहीं करने वाली इसकी एक कहानी है बताओ यह वाली जो नोस रिंग है ना यह मुझे इतनी पसंद आई थी मैंने एक साथ चार पंच खड़ी दिया था अभी तो तीन है दो किदर खो गए यह मुझे नहीं पता इसे में बहुत समाल के रखती हूं इधर रख देती हूं नहीं तो फिर से खो जाएगा इधर रखो इधर रख देती हूं और क्या है यह वाली यह है पर्ल स्टड यह मम्मी ने मेरे लिए दीघा से लेके आई थी एंड दा लस्ट वन इस यह भी काफी जादा अच्छी है इसे पहन के ना रॉयल सी फिलिंग आती है यह स्रिप साधी में ही पहन सकती हूं मैं इसके साथ है यह मांग टिक का और दो यह डिंग इसकी प्राइस है कितनी थी याद नहीं है पीछे लिखा वह होगा हाँ इसकी प्राइस है 545 मुझे साथ आंकल ने कुछ रिस्काउंट दिये थे मुझे याद नहीं है अभी और कुछ नहीं है चूरी है दिखाती हूं चूरी जो है मैं कभी चूरी नहीं खड़ीत की हूं मम्मी हमेसा खड़ीत के देती है मुझे चूरी बहुत सारे चूरीया है यह देखिए सारे के सारे ममी ने खड़ीत के दिये है मुझे चूरीया ज़्यादा पसंद नहीं है यह जो चूरीया है यह मेरी एक पिंक कलर की लहंगा है उसके साथ मैचिंग करके पहनने के लिए ममी ने खड़ीत के दी और इधर भी है वाइट कलर की है यह मैं पहनती भी नहीं हूं और यह दो जो है बोल्डेन कलर की है यह है बस यह है और कुछ नहीं है मेरे पास मेरी जुएलरी कलेक्शन बहुत ही कम है आज के वीडियो यहां पर खतम करते हैं वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर लेना चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना कल मिलकर एक और नए वीडियो के साथ ठैक्स पर वाचिंग